अब हम हमारे नेक्स्ट सब टाइब की दरफ चलते हैं पार्चे डिफ्रेंशियेशन यूजिंग स्टैंडर्ड डूज के यहां पर भी हमें बेसिक्स के ही यूज करना है और सिमिलर है बट यहां पर हम पार्चियल वािय करेंगे है एकडम सेम ही हमें पार्चियल वह करना यह है, डिखर सिंग और बेंटिव के । जसन की लगाने है और वयसे ही हमें एक तंब को निखत सब्सक्राइब करना और एक तम को constant consider करना है और दूसरे तम को उसी टाइम पर डेरिवेट्ट्व करना है ऐसे ही करके हम इसको solve करेंगे जैसे कि हमने basics में किया और हमारे last type में किया जो कि algebraic expression कहा था तो इसके उपर मैं example लूँगा ताकि आपको ज्यादा तर समझ में आए तो वीडियो को लाज सकते हैं यह ताकि आपको इस type के बारे में अच्छे से idea आजाएए हुआ है झाल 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 झाल